जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम आपको एक 909 ट्रांसफार्मर की फुल टेस्टिंग बताने वाले हैं। जो हमारा 909 ट्रांसफार्मर होता है, ये हमारे स्टेबलाइजर में ऑटो कट या कट प्लेट सर्किट के लिए लगाया जाता है। अब हमारा कोई भी ट्रांसफार्मर म्यूचुअल इंडक्टेंस के सिद्धांत पर कार्य करता है, अर्थात इसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग है सेकेंडरी वाइंडिंग से किसी प्रकार से लिंक नहीं होती है। अर्थात जो प्राइमरी वाइंडिंग का तार है वो सेकेंडरी वाइंडिंग के तार से किसी प्रकार से अटैच नहीं है। अब ये कैसे कार्य करता है मैं इसको समझा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग होती है, प्राइमरी वाइंडिंग में एक वायर यहाँ से उठाया जाता है और इसमें बाइंडिंग करते हुए बाइंडिंग करते हुए यहाँ पर लास्ट छोर निकाल लिया जाता है, अर्थात यहाँ पर दो तार निकल गए। अब इन्हीं दोनों तारों में हम जब एसी सप्लाई देंगे तो इसमें इंडक्टेंस उत्पन्न होगा और इंडक्टेंस उत्पन्न होने की वजह से इससे फ्लक्स जनरेट होगा और वही फ्लक्स हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग को जाकर अटैच करेगा। तो सेकेंडरी वाइंडिंग को जाकर जब फ्लक्स अटैच करेगा तो वो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज प्रोड्यूस कर देगा। जब हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज प्रोड्यूस हो जाएगा तो यहाँ पर हमको वोल्टेज मिलने लगेगा। अब देखिए कैसे इसका स्टेप डाउन और स्टेप अप होता है। जैसे हमारी जो प्राइमरी वाइंडिंग है, प्राइमरी वाइंडिंग में अगर अधिक टर्न है और सेकेंडरी वाइंडिंग में कम टर्न है तो जो हमारा प्राइमरी वाइंडिंग का फ्लक्स लिंक होगा वो हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग से टोटली लिंक नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग में कम वोल्टेज प्राप्त होगा। इस स्थिति को हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं। अगर हमारे प्राइमरी वाइंडिंग में टर्नों की संख्या कम है और सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्नों की संख्या ज़्यादा है तो उस स्थिति में हम जब प्राइमरी में वोल्टेज देंगे तो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज कुछ बढ़ के मिलेगा, अर्थात वोल्टेज ज़्यादा मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में हम इस ट्रांसफार्मर को स्टेप अप ट्रांसफार्मर बोलते हैं। अब देखिए बात रही इसकी टेस्टिंग की, तो इसकी टेस्टिंग कैसे की जाए इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग होती है, इस प्राइमरी वाइंडिंग में हम 220 वोल्ट की एसी सप्लाई देंगे तो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग में 9 वोल्ट आउटपुट निकलेगा। यहाँ पर देखिए तीन वायर यहाँ से निकलते हैं सेकेंडरी वाइंडिंग में, तो तीन वायरों का काम मैं समझा देता हूँ पहले। तो यहाँ पर देखिए ये जो साइड वाला वायर है यह तो 9 वोल्ट प्रोवाइड करेगा, लेकिन 9 वोल्ट प्रोवाइड किसके किसके साथ करेगा, ये जो बीच वाला पॉइंट है इसके साथ और ये जो वायर है इसके साथ। यहाँ पर देखिए इन दोनों वायरों को हम अगर चेक करेंगे तो यहाँ पर 9 वोल्ट हमको मिलेगा। वैसे ही जो हमारा दूसरी साइड वाला वायर है, इस दूसरी साइड वाले वायर से और बीच वाले वायर से हम चेक करेंगे तो यहाँ भी 9 वोल्ट हमको मिलेगा। अगर हमको इस ट्रांसफार्मर से 18 वोल्ट लेना है तो हम 18 वोल्ट भी ले सकते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, इस बीच वाले वायर को छोड़ देंगे और ये जो दोनों हमारे वायर हैं इन्हीं दोनों वायरों से हम सप्लाई ले लेंगे, तो ये हमको 18 वोल्ट एसी सप्लाई प्रोवाइड कराएगा। अब देखिए हम इसकी चेकिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले देखिए इसको चेक कैसे किया जाता है। ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी को हम सबसे पहले टेस्ट करते हैं। तो ट्रांसफार्मर के प्राइमरी वाइंडिंग को टेस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पर सेलेक्ट कर लेंगे।
कंटिन्यूटी रेंज या बजर मोड या डायोड टेस्टिंग मोड, इसी मोड को बोला जाता है। अब देखिए इन दोनों वायरों को आपस में टच करा लेना है ताकि हम सेटिस्फाई हो सकें कि जो हमारा मल्टीमीटर है ये पूरी तरह से वर्क कर रहा है। अब क्या करना है, ये जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग के दोनों तार निकले हुए हैं, जहां पर हम 220 वोल्ट की एसी सप्लाई देंगे, उन्हीं दोनों तारों पर मल्टीमीटर के दोनों प्रोब को रख लेना है। इस स्थिति में क्या होगा, हमारा जो मल्टीमीटर है कुछ न कुछ रीडिंग देगा। अगर कुछ न कुछ रीडिंग दे रहा है तो हमारा प्राइमरी वाइंडिंग सही मानी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सोलह सौ तिहत्तर बहत्तर के आसपास में रीडिंग आ रही है, मतलब कि ये जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग है ये सही है। इसका मतलब ये हुआ कि प्राइमरी वाइंडिंग तो हमारी सही है, कुछ रेजिस्टेंस के साथ यहाँ पर रीडिंग शो कर रहा है। कुछ रेजिस्टेंस इसलिए यहाँ पर शो कर रहा है क्योंकि ये जो हमारी बाइंडिंग होती है प्राइमरी बाइंडिंग, जिसमें 220 वोल्ट की एसी सप्लाई देते हैं, जब भी हम किसी भी ट्रांसफार्मर को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बनाते हैं तो जो हमारा प्राइमरी बाइंडिंग होता है, प्राइमरी बाइंडिंग में ज़्यादा टर्न होते हैं, मतलब कि फेरों की संख्या ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से यहाँ पर रेजिस्टेंस 1670 के आसपास में दिखा रहा था। अब हम सेकेंडरी वाइंडिंग को चेक करेंगे कि हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है या नहीं वर्क कर रही है। यहाँ पर देखिए सेकेंडरी वाइंडिंग को चेक करने के लिए हम एक वायर को यहाँ पर ले लेंगे और इसी वायर पर हम ब्लैक प्रोब रख लेंगे। अब क्या करना है, ये जो बीच वाला पॉइंट निकला हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस बीच वाले पॉइंट को टच कराना है। इस कंडीशन में क्या होगा, हमारा मल्टीमीटर बीप की आवाज़ कुछ रीडिंग के साथ दे सकता है, क्योंकि हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्नों की संख्या कम होती है, जिसकी वजह से हमारा रेजिस्टेंस कम हो जाता है। और जब हम कंटिन्यूटी या बीप मोड पर उसको चेक करते हैं तो यहाँ पर कुछ रीडिंग दिखाता है जो कि बीप के साथ रीडिंग दिखा देता है। तो यहाँ पर देखिए हम इसको चेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीप की आवाज़ आ रही है और बीप की आवाज़ आने के साथ साथ यहाँ पर कुछ रीडिंग भी शो कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप 20 ओम के आसपास में ये रीडिंग शो कर रहा है, मतलब कि ये जो हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग का एक टर्मिनल है ये तो सही है। अब हम दूसरे टर्मिनल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए हम दूसरे वायर पर इस प्रकार से हम प्रोब रख लेंगे और बीच वाले पॉइंट पर फिर से प्रोब रखेंगे तो यहाँ पर फिर से बीप की आवाज़ आनी चाहिए और लगभग उतने ही ओम यहाँ पर रीडिंग शो करना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ भी हमारा 20 ओम के आसपास में रीडिंग शो कर रहा है। इसका मतलब ये है कि सेकेंडरी की दोनों बाइंडिंग है ये सही है, मतलब कि नाइन जीरो और जीरो नाइन दोनों ही सही है। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पर तो 20 ओम 20 ओम दिखा रहा है। अब हम इन दोनों तारों को चेक करते हैं तो यहाँ पर 40 ओम दिखाना चाहिए, क्योंकि ये दोनों बाइंडिंग हमारी ऐड हो जाती है। ऐड हो जाने के बाद रेजिस्टेंस इसका टोटल बताने लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 40 ओम के आसपास में ये रीडिंग दिखाएगा। तो ये हमारी जो सेकेंडरी वाइंडिंग है ये भी प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। अब इसको हम सीरीज से भी चेक कर सकते हैं। तो सीरीज से चेक करने के लिए यहाँ पर देखिए हमारे पास एक बोर्ड है, इस बोर्ड में हम टू पिन टॉप को लगा लेते हैं और टू पिन टॉप को लगाने के बाद हम आपको चेक करके दिखा देते हैं। यहाँ पर देखिए इस टू पिन टॉप को सीरीज बोर्ड में लगा लेना है और सीरीज बोर्ड में लगाने के बाद इसको टेस्ट कर लेना है आपस में तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ बल्ब ग्लो कर रहा है, मतलब कि ये हमारा सीरीज वर्क कर रहा है। अब देखिए सबसे पहले हम अगर सेकेंडरी को ही चेक कर लें तो सेकेंडरी को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेकेंडरी को चेक करने के लिए एक वायर हम बीच वाले पॉइंट पर रखते हैं और दूसरा वायर हम इसके साइड वाले तार पर रख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस के साथ बल्ब ग्लो कर रहा है, मतलब फुल ग्लो नहीं कर रहा है। यहाँ पर देखिए हम एक बार टच करा के देते हैं, यहाँ देखिए फुल ग्लो कर रहा है और यहाँ पर थोड़ा सा डीम ग्लो कर रहा है क्योंकि ये हमारा रेजिस्टेंस के प्रभाव के कारण हो रहा है। अब हम इस बाइंडिंग को भी चेक कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा ये भी हमारा ग्लो कर रहा है, मतलब कि ये भी हमारा कंटिन्यूटी दे रहा है, मतलब कि ये हमारी बाइंडिंग सही है। अब हम इन दोनों तारों पर भी चेक कर लेते हैं। यहाँ भी देखिए हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है, मतलब कि ये भी हमारी बाइंडिंग टोटल सही है, मतलब सेकेंडरी की बाइंडिंग हमने अभी आपको सीरीज के द्वारा भी चेक करके दिखाया। अब देखिए प्राइमरी बाइंडिंग को चेक करते हैं। प्राइमरी बाइंडिंग के दोनों वायरों पर सिंपली ये हमारा सीरीज का तार लगा लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो बल्ब है ये ग्लो नहीं कर रहा है। क्यों ग्लो नहीं कर रहा है? क्योंकि इसका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है। इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से हमारे बल्ब को जलाने में सक्षम नहीं हो पा रहा है। तो हमने आपको मल्टीमीटर के द्वारा दिखाया था कि यहाँ पर 1670 के आसपास में रीडिंग दिखा रहा है, अर्थात बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस हो जाने के कारण सारा का सारा पावर ये हमारा ट्रांसफार्मर ले रहा है, जिसकी वजह से हमारे 100 वाट के बल्ब में पावर नहीं जा पा रही, मतलब कि उतना वोल्टेज नहीं जा पा रहा है। इस वजह से जो हमारा सीरीज बल्ब है ये ग्लो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर हमने आपको सीरीज के द्वारा भी चेक करना सिखा दिया। अगर हमारा ट्रांसफार्मर किसी भी प्रकार से शॉर्ट रहता है तो यहाँ पर देखिए एक तार प्राइमरी पर रखने पर और दूसरा तार सेकेंडरी पर रखने पर ये हमारा सीरीज का बल्ब ग्लो करने लगता है। तो यहाँ पर देखिए किसी प्रकार से कोई भी हमारा बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, मतलब कि प्राइमरी से सेकेंडरी तक की बाइंडिंग हमारी प्रॉपर तरीके से सही है। देखिए यहाँ पर बॉडी अर्थ भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए बॉडी अर्थ भी किसी प्रकार से नहीं दिखा रहा है और बॉडी अर्थ करने का हमारा यही तरीका प्रॉपर तरीका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी हमारा बॉडी अर्थ नहीं दिखा रहा है, मतलब कि हमारा जो ये ट्रांसफार्मर है ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है और हमारा ट्रांसफार्मर सही है। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसके वोल्टेज को भी टेस्ट कर लेते हैं कि हमारा 220 वोल्ट की एसी सप्लाई देने पर कितना आउटपुट वोल्टेज प्रदान करता है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस मल्टीमीटर से इस 5 पिन सॉकेट में वोल्टेज चेक कर लेते हैं और वोल्टेज चेक करने के बाद ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी वाइंडिंग में हम ये दोनों तार जोड़कर आउटपुट में वोल्टेज चेक करवा देंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो मल्टीमीटर है मल्टीमीटर को एसी रेंज के 750 वोल्ट पर सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर 5 पिन सॉकेट में लगा लेना है। तो यहाँ पर ये हमारा वोल्टेज बताने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 212 वोल्ट के आसपास में दिखा रहा है। तो यहाँ पर 212 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। अब देखिए 212 वोल्ट की सप्लाई हम कहाँ पर देंगे, इस ट्रांसफार्मर के दोनों पॉइंटों पर। यहाँ पर 212 वोल्ट दिखा रहा है, तो हम 212 वोल्ट की सप्लाई इस ट्रांसफार्मर में दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए सिंपली इन दोनों वायरों को यहाँ पर मेन लीड में जोड़ लेना है और जोड़ लेने के बाद टू पिन टॉप को फाइव पिन सॉकेट में लगा देना है। तो यहाँ पर देखिए इस टू पिन टॉप को हम फाइव पिन सॉकेट में लगा देंगे। लगाने के बाद हम आउटपुट में वोल्टेज को टेस्ट करा के देख लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने फाइव पिन सॉकेट में इसको लगा लिया है और लगाने के बाद हम चेक करके आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देखिए जो हमारा मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को सबसे पहले अभी भी हमने 750 वोल्ट की रेंज पर सेलेक्ट किया है, तो इसके इनपुट पर पहले चेक करा देते हैं कि यहाँ पर कितना वोल्टेज हमारा प्रोवाइड हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 209 के आसपास में वोल्टेज दिखा रहा है। तो यहाँ पर हम अब आउटपुट में चेक कर लेते हैं कि हमारा आउटपुट में कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो इस ट्रांसफार्मर को हम यहाँ से कुछ इस प्रकार से उठाकर इधर कर लेंगे और ये हमको बॉडी अर्थ भी यहाँ पर नहीं लगेगा, क्योंकि हमने आपको अभी चेक करके दिखाया कि यहाँ पर कोई भी बॉडी अर्थ नहीं आ रहा था। अब मल्टीमीटर को हम इधर थोड़ा सा लाते हैं ताकि आपको प्रॉपर तरीके से दिखाई दे। अब देखिए यहाँ पर कैसे वोल्टेज चेक करना है। सात सौ पचास वोल्ट की रेंज पे ही सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये जो हमारा आउटपुट में प्रोवाइड होगा तो एसी ही प्रोवाइड होगा। तो यहाँ पर देखिए एक प्रोब को एक तार पर लगा लेना है और दूसरे प्रोब को इस बीच वाले पॉइंट पर लगा लेना है। यहाँ पर देखिए 9 वोल्ट के आसपास में दिखाना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए 8 वोल्ट के आसपास में दिखा रहा है। थोड़ी सी हम रेंज को कम करते हैं, यहाँ पर 200 वोल्ट पर सेलेक्ट करके चेक कर लेते हैं, तो ये हमारा प्रॉपर तरीके से दिखाने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 8.2 वोल्ट दिखा रहा है, क्योंकि जो हमारा इनपुट में वोल्टेज है वो भी तो कम है, 212 वोल्ट की एसी सप्लाई अभी तक आ रही है, तो यहाँ पर 8.3 वोल्ट दिखा रहा है। मतलब कि जो 909 का ट्रांसफार्मर है ये प्रॉपर तरीके से अभी वर्क कर रहा है। अब देखिए जो हमारा दूसरा पॉइंट है इसको भी हम यहाँ से चेक कर लेंगे, तो यहाँ भी देखिए 8.34 के आसपास में दिखा रहा है। इसका मतलब हमारी जो सेकेंडरी में दोनों वाइंडिंग है ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही हैं, ये दोनों वाइंडिंग सही है। अगर हमको 18 वोल्ट की सप्लाई लेना रहेगा तो भी हम 18 वोल्ट की सप्लाई इससे ले सकते हैं। उसके लिए हमको करना क्या होगा, ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के जो दोनों वायर हैं इन दोनों वायरों पर इस प्रकार से चेक करना है और इस प्रकार से चेक करने पर ये जो हमारा वोल्टेज है ये ऐड हो जाएगा और यहाँ पर ऐड होके वोल्टेज बताने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 17 वोल्ट के आसपास में दिखा रहा है। तो यहाँ पर वोल्टेज भी हमारा इनपुट में कम है, इस वजह से ये 17 वोल्ट दिखा रहा है, नहीं तो ये 18 वोल्ट के आसपास में दिखाई देता। तो यहाँ पर हमने आपको अभी चेक करके दिखाया कि जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है ये सिर्फ एसी सप्लाई को आउट करता है और आवश्यकता अनुसार बाइंडिंग में टर्न के अनुसार स्टेप डाउन या स्टेप अप होता है। तो यहाँ पर हमने आपको ट्रांसफार्मर के बारे में पूरी डिटेल से जानकारी दी, साथ ही साथ इसकी चेकिंग को भी बताया, वो भी सीरीज और मल्टीमीटर के द्वारा, और उसके बाद हमने आपको वोल्टेज भी टेस्ट करके दिखाया। तो इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। चैनल पर अगर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि हमारे इस चैनल पर ऐसे ही इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित महत्वपूर्ण और नॉलेजफुल वीडियो मिलने वाली है। तो इस वीडियो में मात्र इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।